हेलो नमस्कार, जय हिंद। कैसे हैं मेरे देश के भावी फौजी? उम्मीद करता हूं सभी सोल्जर्स बहुत ही अच्छे होंगे और अपने एग्जाम, अपने ट्रेड को अच्छी रैंक के साथ फतेह करने की आप तैयारी कर रहे होंगे। दोस्तों वक्त आ गया है, इसलिए इसी जोश जुनून जज्बे के साथ आपको एग्जाम तक रात और दिन एक करके मेरे दोस्ती तैयारी करना है। ये जो मौका मिला है फौज के पेपर में बैठने का, ये वक्त मेरे दोस्त वापस नहीं आएगा, इसलिए जितना दम है उतना लगाइए, रात और दिन मेरे दोस्त एक कीजिए। हमने 5-10 दिन पहले आपको कहा था कि जब वक्त आएगा तब हम आपको जरूर बताएंगे, तो ये मेरे दोस्त वक्त है, ये फौज को अच्छी रैंक के साथ फतेह करने का वक्त है, ये आ गया है। आप सभी का पेपर मेरे दोस्त 99% आपका जो पेपर है ये 27 जून का होगा। क्लियर है? इस बात को अपने माइंड में फिट कर लीजिए और रात और दिन मेरे दोस्त एक कर दीजिए, झोंक दे खुद को इस आग में, यही आग आपको हीरा बनाएगी। आपने इतने दिनों से मेरे दोस्त जो मेहनत की है, ये मेहनत आपकी बेकार नहीं जानी चाहिए, इसलिए जितना दम है उतना लगाइए। कुछ ही दिनों की बात है, उसके बाद में मेरे दोस्ती फौज की वर्दी आपको मिल जाएगी, इसलिए जितना दम है उतना लगाइए मेरे दोस्ती, चाहे कुछ भी हो जाए। आपकी बार फौज के पेपर को अच्छी रैंक के साथ फतेह करना है, पेपर का धुआं धुआं करना है, ग्राउंड को अच्छी रैंक के साथ फतेह करना है और अपने घर वालों, अपने माता पिता का नाम रोशन करना है। आपके माता पिता ने जो सपना सजाया है आपको भारतीय सेना में भेजने का, उनका सपना मेरे दोस्त आपको पूरा करना है। आपके रगों में खून नहीं जुनून दौड़ना चाहिए कि तेरे पसीने की हर एक बूंद को मोती सा चमकाऊंगा, तेरे पसीने की हर एक बूंद को मोती सा चमकाऊंगा, माँ तू सपने बड़े देखना, पूरा करके मैं दिखलाऊंगा। अपने माता पिता के सपनों को आपको पूरा करना है। वक्त मेरे दोस्ती अब आ गया है, आपको अपनी मंजिल तक पहुंचना है। मंजिल ने हौसलों से कहा तेरे बस की बात नहीं, हौसलों ने मंजिल की आंखों में आंखें डाल के कहा चल झूठी तेरी इतनी औकात नहीं। ये कोटेशन किसकी है ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है, आपके लिए HW का है। क्लियर है? तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस बेहतरीन सेशन की। और मेरे दोस्ती अब आप सभी के लिए मात्र यूं मान के चलिए 25 दिन आप टारगेट लगा के चलिए, 25 दिन बचे हैं और इस 25 दिन के अंदर army study आपके लिए क्या स्पेशल करेगी, आपके सपनों को कैसे रैंक के साथ पहुंचाएगी, ये हम आपको बताते हैं। 1 जून से 25 जून तक मैराथन क्लास है मेरे दोस्त आपके ऑल सब्जेक्ट की चलने वाली है, जो पेपर को अच्छी रैंक के साथ फतेह करवाएगी। चाहे आपकी पहली आखिरी भर्ती, चाहे आप कितने भी कमजोर हो, या आपने मेरे दोस्त इतने दिनों तक जो पढ़ा या नहीं पढ़ा, लेकिन 25 दिन तक आपको रात और दिन मेहनत करना है, अच्छे नोट्स बनाना है। मात्र 25 दिन मेरे दोस्त अगर आप रात और दिन तैयारी करते हैं, मैराथन क्लासों को ईमानदारी से आप देखते हैं, तो ससुरा फौज के पेपर को अच्छी रैंक के साथ फतेह करना है। How the josh, how the josh। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस बेहतरीन सेशन की। Model Test Paper होने वाला है जिसके अंदर सामान्य ज्ञान, विज्ञान सभी क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। कल हमारी शाम को जो यूट्यूब पे क्लास होगी, मैथ के टीचर आपको यूट्यूब पे मैथ्स पढ़ाएंगे। बहुत सारे नौजवान कहते हैं कि सर मैथ नहीं आती। आर्मी के जो नौजवान होते हैं वो मेरिट के अंदर मैथ रीजनिंग के कारण ही मेरे दोस्त ही रहते हैं, क्योंकि जीके जीएस तो रट्टा मारने वाला है, जो कि आपको सेम डिटो क्वेश्चन हम प्रोवाइड करा देंगे। रट के चले जाना मेरे दोस्त, फौज के पेपर को अच्छी रैंक के साथ फतेह करना है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के बेहतरीन सेशन की। ओएमआर शीट है ये आपके पास होना चाहिए, क्लियर है? तो फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। क्वेश्चन कहता है रूफ ऑफ the world किस स्थान को कहा जाता है? तिब्बत, थाईलैंड, अफ्रीका, इनमें से कोई नहीं। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। रूफ ऑफ the world किस स्थान को कहा जाता है? बहुत बढ़िया, ऑप्शन इसका ए जिन्होंने लॉक किया है उनकी तैयारी बहुत ही शानदार है। आपके एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आता है सफेद हाथियों का देश किसे कहा जाता है, तब आपको थाईलैंड करके आना है। अफ्रीका को काला या अंध महाद्वीप कहा जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है सुनिए। नेक्स्ट कहता है भारत के अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, इनमें से कोई नहीं। अटॉर्नी जनरल महान्यायवादी आपको यहां पर पूछा है कि महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है। गुरुजी वर्तमान में महान्यायवादी कौन है? के के वेणुगोपाल है। क्लियर है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। जो नौजवान बता रहे हैं राष्ट्रपति, वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं। महान्यायवादी का उल्लेख संविधान के आर्टिकल 76(1) में है, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट कहता है अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? 2 अक्टूबर, 11 जुलाई, 30 जनवरी, 8 मार्च। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। क्वेश्चन आपको वही दिखेंगे जो फौज के अंदर सेम डिटो टाइप होंगे। इसका राइट आंसर क्या होगा? अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? बहुत बढ़िया, ऑप्शन इसका ए राइट होगा, अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस 2 अक्टूबर को मनाया जाता है। गुरुजी 11 जुलाई को क्या मनाया जाता है? विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है। शहीद दिवस 30 जनवरी को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को मनाया जाता है। ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से किसे लेडी विद the lamp के नाम से जाना जाता है? Annie Besant, Sarojini Naidu, Indira Gandhi, Florence Nightingale. निम्न में से किसे लेडी विद the lamp के नाम से जाना जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, छाप लेना मेरे दोस्ती। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, फ्लोरेंस नाइटिंगेल को लेडी विद the lamp के नाम से जाना जाता है। इसे मेरे दोस्त आधुनिक नर्सिंग आंदोलन का जन्मदाता भी कहा जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। क्लियर है? आपके एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आता है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की महिला अध्यक्ष अगर आपको पूछा जाता है तब आपको एनी बेसेंट करके आना है। सरोजनी नायडू भारत की कोकिला के नाम से इन्हें जाना जाता है। इंदिरा गांधी भारत के प्रथम महिला प्रधानमंत्री, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है सुनिए। नेक्स्ट कहता है भारत, पाकिस्तान और श्रीलंका के अलावा वह कौन सा देश है जहां की मुद्रा रुपया है? म्यांमार, नेपाल, इंडोनेशिया, भूटान। ये बताइए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए और सेशन को दबा के एक बार शेयर कीजिए मेरे दोस्त। ही वक्त है ये अब आ गया है फौज के पेपर को रैंक के साथ फतेह करने का। पेन और कॉपी साथ में लेकर बैठना है, एक तारीख के बाद में पेपर का गर्दा गर्दा करेंगे। 25 दिनों के अंदर नॉन स्टॉप फुल आर्मी का कोर्स आपको करवाया जाएगा। ससुरा एक भी क्वेश्चन आपको एग्जाम के बाहर नहीं दिखेगा। बहुत सारे नौजवान हैं जिनको मैथ्स है वो नहीं आती है, तो मेरे दोस्तों मैथ्स आपके लिए स्पेशल हम रखेंगे। मंडे टू फ्राइडे आपको मैथ्स पढ़ाएंगे, सैटरडे को जो भी आपको मैथ्स नहीं आता है उसके डाउट क्लास हम रखेंगे। संडे को मेरे दोस्त जितने भी टॉपिक करवाएंगे उनमें फिर आपको प्रीवियस ईयर क्लास हम रखेंगे कि फौज के पेपर में पिछले वर्ष ऐसे क्वेश्चन पूछे गए थे। अब की बार मेरे दोस्त चाहे कुछ भी हो जाए, गांव गांव ढाणी ढाणी के अंदर फौजी बनना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे नौजवान हैं जो कॉल करते हैं कि सर हमारी लास्ट भर्ती है, आखिरी भर्ती है, चाहे कुछ भी हो जाए मेरे दोस्ती वर्दी आपको पहना के छोड़ेंगे। बस आपके अंदर जोश होना चाहिए, जुनून होना चाहिए, बादाम खा के बैठ जाना क्लास के अंदर ससुरा चाहिए, याद होना चाहिए, रैंक के साथ फतेह करना है। इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन इसका बी, जो नौजवान बता रहे नेपाल, वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं। आप सोच रहे होंगे कि सर आज आप बहुत दहाड़ रहे हैं। आप भी मेरे दोस्त जिस दिन फौज के इस ग्राउंड में बैठोगे पेपर देने के लिए तो आपको भी ऐसे दहाड़ना है, क्योंकि आपको ऑलरेडी सभी क्वेश्चंस आएंगे। पेपर मात्र 40 या 50 मिनट के अंदर आपको रैंक के साथ पास करना है। नेक्स्ट है, सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? गोवा, चेन्नई, दिल्ली, इनमें से कोई नहीं। सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है?
बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑप्शन इसका राइट होगा डी, सूर्य मंदिर कोणार्क उड़ीसा में स्थित है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना किसने की? बाबर, हुमायूं, अकबर, औरंगजेब। भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना किसने की? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। बहुत बढ़िया, ऑप्शन इसका ए राइट होगा, बाबर ने भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना की। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट है, भारतीय राज्यों के राज्यपालों की नियुक्ति कौन करता है? प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, केंद्रीय मंत्रिमंडल। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। भारतीय राज्यों के राज्यपालों की नियुक्ति कौन करता है? बहुत बढ़िया, राष्ट्रपति करता है। ऑप्शन इसका बी राइट होगा, आर्टिकल 155 के तहत, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, नागालैंड की राजधानी क्या है? छाप लेना, राजधानी का क्वेश्चन तो आपके एग्जाम में छप गया है मेरे दोस्ती। गुरुजी कौन सा छपा है? सिक्किम की राजधानी छपा है, सिक्किम की राजधानी गंगटोक है और नागालैंड की है कोहिमा। क्लियर है, ये आपको ध्यान रखना है। असम की दिसपुर, अरुणाचल प्रदेश की ईटानगर। नेक्स्ट है, शहीद दिवस कब मनाया जाता है? 15 जनवरी, 30 जनवरी, 10 दिसंबर, 8 मार्च। शहीद दिवस कब मनाया जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। बिल्कुल 30 जनवरी इसका राइट आंसर होगा, ऑप्शन बी। 15 जनवरी को थल सेना दिवस मनाया जाता है। 10 दिसंबर को बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है विश्व मानवाधिकार दिवस, और 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। नेक्स्ट है, डोला बनर्जी किस खेल से जुड़ी है? बैडमिंटन, तीरंदाजी, टेनिस, क्रिकेट। डोला बनर्जी किस खेल से जुड़ी है ये आपको बताना है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। बहुत बढ़िया, इसका राइट आंसर होगा तीरंदाजी। आंसर है ये गोली से भी तेज आना चाहिए। बहुत ही जल्द AK-47 आपके हाथ में आने वाली है। पार्टी तो बनती है, दबा के सेशन को लाइक कीजिए। नेक्स्ट देखिए क्या कहता है, यमुना नदी का अन्य नाम क्या है? अच्छा क्वेश्चन है मेरे दोस्त। कालिंदी, वितस्ता, आस्किनी, विपाशा। यमुना नदी का अन्य नाम आपको बताना है। यहां से डेफिनेट आपके एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेगा। इसका राइट आंसर क्या होगा? बहुत बढ़िया, कालिंदी इसका राइट आंसर होगा। गुरुजी तीन ऑप्शनों के बारे में बताइए ताकि हमारा डाउट क्लियर हो जाए। नोट कीजिए मेरे दोस्ती, झेलम नदी को कहा जाता है वितस्ता नदी, क्लियर है। चिनाब को कहा जाता है आस्किनी और व्यास को कहा जाता है विपाशा। छाप लेना वीडियो को रिवाइज करके। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ ही। नेक्स्ट है, रोम साम्राज्य किसने स्थापित किया?
बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, रोम साम्राज्य किसने स्थापित किया? ऑप्शन है ये आपके पास है, कमेंट सेक्शन आपके खुला है, सभी नौजवान पूरी क्लास के बाद कमेंट सेक्शन में बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा और अपना ट्रेड भी बताना, क्योंकि क्वेश्चन अच्छा है, आंसर भी इसका थोड़ा हटके है, इसलिए आपको रिसर्च करना है फिर बताना है, जिंदगी में क्वेश्चन माइंड से आउट नहीं होगा। तो चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट है, महाभारत का युद्ध कितने दिनों तक चला? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, 14, 16, 18, इनमें से कोई नहीं। महाभारत का युद्ध कितने दिनों तक चला? बहुत बढ़िया गुरुजी, 18 दिनों तक चला, शाबाश। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट है, भारत द्वारा छोड़ा गया सबसे पहला उपग्रह कौन सा है? एप्पल, आर्यभट्ट, भास्कर, रोहिणी। इसका राइट आंसर क्या होगा? बहुत बढ़िया, आर्यभट्ट इसका राइट आंसर होगा। गुरुजी कब लॉन्च किया गया? 19 अप्रैल 1975। डेट भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट मेरे दोस्त 15 क्वेश्चन जीएस के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन थोड़े लेवल के हैं मेरे दोस्ती, इसलिए धैर्य बनाए रखना है, क्योंकि फौज के पेपर को रैंक के साथ फतेह करना है, चाहे कितनी भी मेहनत क्यों ना करनी पड़े। ग्राउंड के अंदर जैसे आप मेरे दोस्त रनिंग करते हो तब दहाड़ते हो ना, उसी प्रकार आपको मेरे दोस्त फौज के पेपर को अच्छे रैंक के साथ फतेह करने के लिए ग्राउंड में दहाड़ना है। पेपर का गर्दा गर्दा मेरे दोस्त आपको उड़ाना है, मंजिल तक मेरे दोस्त आपको पहुंचना है, चाहे कितनी भी मेहनत क्यों ना करनी पड़े। इन 25 दिनों के अंदर रात और दिन मेहनत करना है। ससुरा मेरे दोस्त, अगर आपको जो सब्जेक्ट नहीं आता है रट के साइड में रख दीजिए कि तेरे से अगर क्वेश्चन पूछेगा तो वो मैं गलत नहीं होने दूंगा, चाहे कुछ भी करना पड़े, चाहे कितनी भी मेहनत करना पड़े। इसका राइट आंसर बताइए, वायु की ऊर्ध्वाधर गति को क्या कहते हैं? ऑप्शन है पवन, वायु धारा, वायु प्रक्षोभ, वायु गति। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, सभी सोल्जर्स इसका राइट आंसर बताएंगे। ऑप्शन इसका सी जो नौजवान बता रहे हैं वायु प्रक्षोभ, वो बिल्कुल करेक्ट बता रहे हैं, नोट करना जिसको नहीं पता है। नेक्स्ट है, हाइड्रोक्लोरिक प्रेस में किसका उपयोग होता है? पास्कल नियम, बर्नौली का सिद्धांत, आर्किमिडीज का सिद्धांत, बॉयल का नियम। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर होगा जो सोल्जर ऑप्शन ए बता रहे हैं पास्कल का नियम, वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं। नेक्स्ट है, ताजे पानी का हिमांक बिंदु क्या है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, हिमांक बिंदु आपको बताना है, ऑप्शन आपके पास है, बिल्कुल बहुत बढ़िया। इसका राइट आंसर होगा 0 डिग्री सेंटीग्रेड। अपने क्वेश्चंस को मैच करते चलना है और पूरा सेशन ईमानदारी से देखने के बाद कमेंट सेक्शन में आपको अपना ट्रेड और कितने क्वेश्चन आप इसमें अटेम्प्ट करते हैं ये आपको बताना है। क्वेश्चन कहता है प्रकाशीय फाइबर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? अपवर्तन, प्रकीर्णन, व्यतिकरण, पूर्ण आंतरिक परावर्तन। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, पूर्ण आंतरिक परावर्तन, बहुत बढ़िया।
शाबाश, इसका राइट आंसर ऑप्शन डी जितने भी सोल्जर बता रहे, बहुत बढ़िया। इसी जोश जुनून के साथ आपको जारी रखना है अपनी पढ़ाई को। आपके रगों में खून नहीं जुनून दौड़ना चाहिए। फौज की वर्दी में एक अलग ही जुनून होता है, अलग ही सुकून मिलता है। तो मेहनत कीजिए और रात और दिन एक कीजिए मेरे दोस्ती। बस 25 दिन के बाद मेरे दोस्ती लाइफ है ये चेंज हो जाएगी। बादल किस कारण वायुमंडल में तैरते हैं? निम्न दाब, निम्न घनत्व, निम्न श्यानता, निम्न तापमान। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, किस कारण वायुमंडल में तैरते हैं? बिल्कुल बहुत बढ़िया, निम्न घनत्व, ऑप्शन इसका बी जो नौजवान बता रहे हैं वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं, शाबाश। नेक्स्ट है, विद्युत शक्ति की इकाई क्या है? वोल्ट, वाट, किलोवाट, घंटा, एम्पियर। विद्युत शक्ति की इकाई आपको बताना है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। इसका राइट आंसर क्या होगा? बहुत बढ़िया, विद्युत शक्ति की इकाई है वाट, ऑप्शन इसका बी बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट कहता है सोनोग्राफी में मुख्य प्रयोग तरंगे हैं, मुख्य प्रयुक्त तरंगे हैं, ये बताइए। सूक्ष्म तरंगे, अवरक्त, ध्वनि, पराश्रव्य। सोनोग्राफी में किन तरंगों का प्रयोग किया जाता है? बहुत बढ़िया, पराश्रव्य तरंगे, ऑप्शन इसका डी बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट है, जब पानी जम जाता है तो उसका घनत्व घटता है, शून्य हो जाता है, नियत रहता है या बढ़ जाता है। ध्यान रखना ये घटता बढ़ता अपरिवर्तित, यहां से क्वेश्चन डेफिनेट आपको देखने को मिलेगा एग्जाम में। जब पानी जमता है तो उसका घनत्व आपको बताना है। बहुत बढ़िया, घनत्व घट जाता है और गुरुजी आयतन, तो मेरे दोस्त आयतन बढ़ जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, पार्सेक किसकी मापन इकाई है? तारों की सघनता, खगोलीय दूरी, खगोलीय पिंडों की चमक, विशालकाय तारों की कक्षीय वेग। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पार्सेक किसकी मापन इकाई है? बिल्कुल बहुत बढ़िया, ऑप्शन इसका बी बिल्कुल राइट होगा। खगोलीय दूरी जो नौजवान बता रहे हैं ऑप्शन बी वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं, शाबाश। नेक्स्ट है, प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? तो प्रकाश वर्ष है ये दूरी की इकाई है, ऑप्शन इसका सी बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट है, पानी का क्वथनांक निर्भर करता है वायुमंडलीय दाब, आयतन, घनत्व, द्रव्यमान। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पानी का क्वथनांक निर्भर करता है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बिल्कुल बहुत बढ़िया। इसका राइट आंसर होगा पानी का जो क्वथनांक है ये वायुमंडलीय दाब पर निर्भर करता है, ऑप्शन इसका ए बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट है, आवाज की मापक है डेसिबल, हर्ट्ज, एम्पियर, इनमें से कोई नहीं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए, आवाज की माप क्या है? बिल्कुल बहुत बढ़िया, आवाज की माप डेसिबल, ऑप्शन इसका ए बिल्कुल राइट होगा, बहुत बढ़िया। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट है, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ऑप्शन आपके पास है, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी है।
बहुत बढ़िया, 25 सेंटीमीटर, ऑप्शन इसका बी बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओजोन किससे बचाती है? ऑप्शन आपके पास है। और मेरे दोस्ती 1 जून से 25 जून तक army study application के अंदर मैराथन क्लास स्टार्ट होने वाली है। ऑल सब्जेक्ट की फौज के पेपर को रैंक के साथ फतेह करना है। जब भी क्लास होगी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा, या कल शाम तक आपको टाइम टेबल मेरे दोस्ती हम बता देंगे, इसलिए पेन और कॉपी तैयार रखना। 1 तारीख से अच्छी रैंक के साथ फतेह करना है, चाहे कुछ भी हो जाए। जिन नौजवानों की पहली भर्ती है या आखिरी भर्ती है, फौज के पेपर को अच्छी रैंक के साथ फतेह करना चाहते हैं तो वो इस बेंच के अंदर जरूर जुड़े। 100% आपका सिलेक्शन होगा। बस जोश जुनून के साथ आपको पढ़ाई करना है। उसका जितना प्राइस है अपने माता पिता से बात कर लेना या हमें बात करवा देना मेरे दोस्ती, चाहे कुछ भी हो जाए फौज की वर्दी आपको पहना के छोड़ेंगे। जो भी आपका सब्जेक्ट कमजोर है, हर सब्जेक्ट के एक्सपर्ट टीचर आपको मिलेंगे जो फौज के पेपर का धुआं धुआं आपको करवाएंगे। अपने एग्जाम को अगर रैंक के साथ आपको फतेह करना है, जो भी आपका ट्रेड है, किसी भी ट्रेड में आप मेरे दोस्त जुड़े, सभी ट्रेड के अंदर क्लासें हैं वो चलेगी। फौज की वर्दी आपको पहनाएंगे, ये हम आपको दावे के साथ कहते हैं मेरे दोस्ती। आपकी बार चाहे आप कहां से भी तैयारी कर रहे हैं, चाहे आपका जो भी ट्रेड है, फौज के अंदर सोल्जर पहुंचने चाहिए। अपने आप से वादा कीजिए कि अब की बार फौज के पेपर को अच्छे रैंक के साथ फतेह करेंगे, क्योंकि वक्त हमारे दोस्ती वापिस नहीं आएगा। बहुत सारे नौजवान हैं जिनके आखिरी भर्ती है और आप सभी को पता है कि रैलियों का जो शेड्यूल है या जो नियम है रैलियों का, ये हर बार चेंज होता है। ये जो मौका मिला है ये गोल्डन चांस है, इस चांस को नहीं गंवाना है, रैंक के साथ फतेह करना है। और इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन इसका सी, जो नौजवान बता रहे हैं पराबैंगनी किरणें, वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं। कहता है विद्युत चुंबक किससे बनती है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आप में से बहुत सारे नौजवान मैसेज करते हैं कि सर नंबर बताइए, तो नंबर आपको एप्लीकेशन में ऊपर 3 डॉट पे आप क्लिक करोगे तो वहां पे कॉन्टेक्ट अस का ऑप्शन आ जाएगा। अगर वहां पर आपको नहीं मिलते हैं तो नंबर आप नोट कर सकते हैं 9588 95 880 70 365। क्लियर है? इस नंबर पे आप कभी भी कॉल कर सकते हैं, अभी तो नहीं करना है। क्लियर है? सुबह मॉर्निंग में 9 बजे से शाम 6 बजे तक कभी भी आप कॉल कर सकते हैं, कुछ भी आप पूछ सकते हैं, जो भी आपको डाउट है।
0365 95 880 70 365। जो भी आपके मन में डाउट है, आप अपने एग्जाम को लेके अगर आपको डाउट है कुछ भी आप पूछ सकते हैं निश्चिंत होके। कॉल आपको सिर्फ 9 बजे से शाम 6 बजे तक करना है। क्लियर है? विद्युत चुंबक किससे बनती है? नर्म लोहा से बनती है। ऑप्शन इसका बी बिल्कुल राइट होगा। क्लियर है? आज की क्लास में हम आपको इतना ही करवाएंगे। गुरुजी इतना ही क्यों कराओगे, बाकी के क्वेश्चन कहाँ गए? तो बाकी के मेरे दोस्त ही जो मैथ्स के क्वेश्चन है इसके मेरे दोस्त धमाकेदार कल क्लास लेके आ रहे हैं army study के बादशाह किंग। क्लियर है? तो तैयार रहना, कल यूट्यूब पे बेहतरीन क्वालिटी के साथ क्लास लेके आ रहे हैं, वो भी मैथ की, बिल्कुल बेसिक से अपने एग्जाम को कैसे फतेह करना है उनसे सीखिएगा आप। क्लियर है? तो मिलते हैं आपको वापस कल शाम को। सभी नौजवानों को रैंक के साथ पास करना है और हम भी ईश्वर से यही दुआ करते हैं कि आप सभी का सिलेक्शन इसी भर्ती में हो। अपने तमाम नौजवानों को आप सूचित कर देना कि कुछ भी हो जाए क्लास एक भी आपको मिस नहीं करना है। कल शाम 7:50 पे लाइव आना मेरे दोस्ती, जितने भी जो नौजवान है। क्लियर है? तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट क्लास में। सभी नौजवान एक बार भारत माता का जयकारा लगाएंगे, एक साथ बोलेंगे भारत माता की जय। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट सेशन में, तब तक खुश रहिए, मस्त रहिए, रात और दिन पढ़ाई करते रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।